मित्रो, क्या आप जानते हैं, क्या आपके गमलों में लगने वाला ये सुंदर पेरीनियल हर्व विसेश औस दिये गुन रखता है, इसको सदा बाहर के नाम से आप लोग जानते हैं, कैथारेंटस रोजियस या विनका रोजिया भी इसको कहते हैं, एक स्पीसिज इसकी और भ इसकी आप पॉर्ड्स देख रहे होंगे, पॉर्ड्स में जो बीज होते हैं, उसके माध्यम से इसका प्रोपेगेशन बहुत आसानी से हो जाता है, और इसका पंचांग, मैडिशनल प्रोपर्टीज रखता है, होल प्लांट यूज किया जाता है, इसके अंदर बहुत सारी एलकलाइड पाये जाते हैं, 120 से जादा एलकलाइड इसके अंदर होते हैं, पुर्मुकता से इंडोल एलकलाइड इसके अंदर पाये जाता है, विन क्रिस्टिन और विन ब्लास्टिन के नाम से हम जानते हैं, इसके अंदर बहिनिक एसिड, लॉरिक एसिड, लिनोलिक, पाल और उसको ठीक करते हैं, इसके बाद इसके अंदर युर्सोली कैसिड पाये जाता है, युर्सोली कैसिड मुख्य थे, इंफ्लामेशन को कम करने और अपनी एंटियोक्सिडेंट एक्टिविटी के लिए जाना जाता है, कई बार अटोमीन डिसॉडर्स अगर हो जाते हैं, तो उसमें हमारा जो सेल्फ डिफेंस मेकेनिजम है, जिसको एपोपिटोसिस कहते हैं, उसकी एक्टिविटी बहुत जादा भढ़ जाती है, तो ऐसे केसिस को कंट्रॉल करने के लिए हमें एंटि एपोपिटोटिक एक्टिविटी चाहिए होती है, और इस प्लांट का होल प्ल इसके कौमल पत्र और इसके फूल विरेचक प्रोपर्टि रखते हैं, इसके बाद इसके जो प्रोपर्टी है, इसमें एस्टिंजेट प्रोपर्टी पाई जाती है, क्योंकि इसके अंदर फुलो बेटेनिन्स, टेनिंस भी होते हैं, यह हैं हाइपोटेंसिव एक्टिविटी सो करता है ब्लड प्रेशर को कम करता है आप देखेंगे कि आजकल हमारे दैनिक जीवन में मानसिक तनाव नींद का नाना डायविटीज और ब्लड प्रेशर की समस्या बहुत कॉमन है चार समस्याओं का एक निराकरन सिंपल इसका फा करता है इसको आप ले सकते हैं देखा यह गया है कि लाल फूल वाला जो कैथारेंटस रोजियस है कि इसकी पोटेंसी एंटी डायविटिक और एंटी हाइपरटेंसिव पोटेंसी स्वेट से ज्यादा होती है यह है बहुत सेफ है इसका पंचांग बनाकर हमें सुखा कर पाउडर बनाकर रखना चाहिए होल प्लांट का हम यूज कर सकते हैं लेकिन क्योंकि इसमें बिटर प्रिंसिपल्स भी डवलप हो जाते हैं तो इसलिए इसके फुलावर और कॉमल पत्र लेना ज्यादा आसान रहता है फिर मिलेंगे नए औस दिये गुणों के साथ नए औ अदब के साथ आप सभी का धन्यवाद स्वस्त रहिए मस्त रहिए वस्त रहिए धन्यवाद